और दोस्तों क्या हाल है आप सभी के, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल vrstocks में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में उस बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। चाहो तो टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो। और इससे होगा क्या बेनिफिट, डेफिनेटली इससे मुझे भी बेनिफिट होने वाला है और आपको एज अ रिवॉर्ड मैं क्या करने वाला हूँ, हर संडे जो मेरी प्राइवेट क्लास होती है उसके लिंक्स मैं आपको दिया करूँगा। मतलब जो भी आप देखते हो आपको उसको शेयर करना है फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप के माध्यम से, then message करना है मुझे मेरे इंस्टाग्राम या ट्विटर पेज पर, जहाँ पर आपको अच्छा लगता है वहाँ मैसेज कर सकते हो आप। तो आज मैं बात करने वाला हूँ उन सभी स्टॉक के बारे में। वैसे तो सभी के ऊपर एक एक वीडियो बन जाता, लेकिन मुझे लगा चलो एक, एक ही वीडियो के अंदर एक रिव्यू दे देता हूँ, क्योंकि लगातार आप लोग पूछते रहते हो कि सर इनके ऊपर क्या करें, इनके ऊपर क्या करें। तो जिनके पास ये stocks है, ये जस्ट मेरा एक पर्सनल व्यू है, खुद की एक बार रिसर्च ऐड कर लेना, राइट। जो भी स्टॉक आपको स्क्रीन में दिख रहे हैं, पर्सनली मेरे पोर्टफोलियो में सभी stocks है, सभी मतलब एक तो गोड, godfrey philips नहीं है, jmt auto नहीं है, बाकी मोस्टली सभी है, राइट। तो शुरू करने से पहले ये डिस्क्लेमर दे देना चाहता था, डिस्क्लोज कर देना चाहता था। तो आगे बढ़ते हैं। अब, अब से बड़ा क्वेश्चन जो मुझे लगातार लोग पूछ रहे हैं वो है सर कि मार्केट क्रैश करेगी। देखो यार दोस्तों, जैसे आपको पता है आ, मेरा जो एक इंडिकेटर था 83 मूविंग एवरेज का, राइट, उसके हिसाब से मार्केट क्रैश करनी चाहिए थी, लेकिन देखो नहीं करी तो नहीं करी, क्या दिक्कत आ रही है, राइट। अब 2022 का जो मूविंग एवरेज है मैं आपको निकाल के दे दूंगा। यहाँ स्टॉक ने अच्छा खासा ब्रेकआउट कर दिया है, ठीक है, इस कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया है। तो अगर आप निफ्टी को बाय कर रहे हो या कुछ stocks बाय कर रहे हो, पोर्टफोलियो बना रहे हो, बना लो, लेकिन अगर निफ्टी दोबारा से 17,300 के नीचे जाती है, ठीक है, तो आप दोबारा से समझ जाना मार्केट बहुत बुरी तरीके से गिरने वाली है। 17,300 एक क्रूशियल सपोर्ट एरिया है, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। इसके नीचे जाती है तो दोबारा मार्केट में मंदी आएगी जो मार्केट को काफ़ी नीचे तक लेके जा सकती है। तो 17,300 के ऊपर जब तक ट्रेड कर रहे हैं अपना पोर्टफोलियो बनाना दोबारा स्टार्ट आप कर सकते हो, राइट। और साथ में जिन्होंने नहीं बनाया अभी तक वो भी कर सकते हैं। अच्छे stocks में बनाओ, डेफिनेटली पैसा मल्टीप्लाई होगा। अब बात करते हैं कुछ stocks के बारे में, जैसे suzlon के बारे में पूछा जाता है, तो आज स्टॉक में सर्किट लगा है, लोअर सर्किट लगा है। तो देखो भाई, जो रिटर्न स्टॉक ने दी है लास्ट कुछ महीनों के अंदर, तो सर्किट लगना नॉर्मल सी बात है, घबराने की आवश्यकता क्या है। मुझे खुद स्टॉक में 50% का रिटर्न आ रहा है। मैंने छोटी मोटी क्वांटिटी प्रॉफिट बुकिंग आज नहीं करी है, उससे पहले करी थी नौ रुपये तीस पैसे, नौ रुपये चालीस पैसे के आसपास, ठीक है। तो अभी मेरे पास है अच्छा खासा माल और मैं इसको कैरी करने वाला हूँ चौदह रुपये के टारगेट के लिए। जो मेरे पहले टारगेट थे, दूसरे टारगेट थे, वो क्या थे, 8.50 और 9.50। अगर आपने मेरे videos देखते हो तो आपको पता होगा कि ये मेरे टारगेट थे। अब 9.50 के ऊपर जब स्टॉक का प्राइस ट्रेड कर रहा है तो डेफिनेटली मैं तो प्रॉफिट बुकिंग करूंगा। जब मैंने आपको बोला कि ये मेरे टारगेट है तो मैं तो करूंगा। बाकी चौदह रुपये का मेरा फाइनल टारगेट, इसको आने में टाइम लग सकता है। तो suzlon में मैं यही बोलूँगा नीचे जितना गिरता है आप बाय करना, लेकिन बाय कहाँ करना है, मेरे हिसाब से जो मेरा पहला टारगेट था आठ साढ़े आठ रुपये का, वही अब सपोर्ट की तरह काम करने वाला है Suzlon शेयर में। तो आठ साढ़े आठ रुपये अगर सपोर्ट बनाता है तो आप डेफिनेटली स्टॉक को दोबारा से एक्युमुलेट कर सकती हो। चौदह करोड़ शेयर देखो आज भी लोग घर लेके गए, फोर्टी नाइन परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। अब बात करते हैं Syncom फॉर्मुलेशन की, तो देखो ये स्टॉक में भी बहुत अच्छी तेजी हमें देखने को मिली है लास्ट कुछ दिनों से। और मैंने एक ऑब्जर्व किया है लास्ट कुछ दिनों से ना, जो खासकर अच्छे stocks है penny stocks, उन सभी में बेहतरीन वाली तेजी देखने को मिली है। और जिन stocks ने, मतलब मैं आपको अपनी बात बता रहा हूँ, जो stocks मुझे portfolio में नेगेटिव रिटर्न दे रहे थे, रेड दे रहे थे, अचानक से सभी पॉजिटिव में आ गए। और ये एक साइन है, एक साइन है बता रहा हूँ कि मार्केट में कुछ बड़ा घटने वाला है। ऊपर की तरफ के तो लेवल छोड़ो, मैं नीचे के लेवल्स की बात कर रहा हूँ, इसलिए अलर्ट हो जाओ और ज़्यादा बड़ा कैश मत अपलोड करना। जितना हो सकता है फार्मा stocks में नज़र गड़ा के रखो। मेरी खुद की मोस्टली होल्डिंग फार्मा stocks में कैडिला में है, राइट। बाकी ये देख सकते हो Syncom अच्छा स्टॉक है, रहेगा, था और होगा भाई, सिंपल सी बात है। आप नीचे अगर आता है नौ साढ़े नौ रुपये दस रुपये तो एक्युमुलेट करके चल सकती हो। बाकी यहाँ देखो वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है, इसमें भी एक करोड़ प्लस शेयर्स देख सकते हैं। वॉल्यूम तो इतना बड़ा आ रहा है इन शेयर्स में कि भाई मैं क्या बताऊं आपको, एक करोड़ उनचास लाख शेयर लोग घर लेके गए आज इंटरडे में, राइट। अब बढ़ते हैं हमारे कुछ अदर स्टॉक की तरफ, जैसे कि आपने एक jp infratech के बारे में पूछा है, तो jp infratech मैंने कुछ स्टॉक को दो रुपये दस पैसे बीस पैसे बाई किया था, आपको साथ भी शेयर किया था यहाँ कहीं, और स्टॉक देखो लगातार ऊपर सर्किट जा रहा है, ऊपर जा रहा है। तीन साठ के आसपास मैंने आज थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करी है, ठीक है। इसका रीजन क्या है, आज मैं इस पर कुछ स्ट्रैटेजी प्लान कर रहा था और मुझे लगता था कि पर्सनली आज इसका गैप अप खुलेगा, लेकिन खुला नहीं और मैं इसकी होल्डिंग जो थी बिक गई, पूरी नहीं बिकी है, थोड़ी बहुत अभी बची हुई है, ठीक है। तो इसका जो मेरा टारगेट देखो ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट का रिटर्न तो आ चुका है। मेरा जो टारगेट है आपको मैंने बता रखा है कि यार स्टॉक में समझ रहे हो ना, ऐसा भी हो सकता है, तो आपकी मर्जी क्या करना है। मैं तो देखो थोड़ा बहुत माल हर लेवल में बेचते रहता हूँ जहाँ मुझे अच्छा लगता है भैया, क्योंकि पचास साठ परसेंट अगर महीने में आ जाए कम नहीं होता है, ठीक है। शायद आपको कम लग रहा होगा कि आप लोग रिसर्च नहीं करते हो, जो व्यक्ति रिसर्च करता है उसको पता है भाई ये बहुत है, इनफ है, ठीक है। अब बढ़ते कुछ अदर स्टॉक की तरफ, जैसे कि Urja Global. तो आज Urja Global में एक चीज देखने को मिली कि इसमें लोअर सर्किट में लग गया था स्टॉक शायद, I think, हाँ देखो ये रहा, देखो लोअर सर्किट में गया था और ये पंप मार के ऊपर लेके आ गए, ठीक है। देखो लोअर सर्किट में आया था, दोबारा अपर सर्किट लगा दिया। तो ये क्या है, ये साइन है कि भाई बहुत जल्द स्टॉक का लोअर सर्किट खुल सकता है, मतलब स्टॉक लोअर सर्किट में आ सकता है। देखो एक टी बार, ठीक है, माल यहाँ पर चेपा गया, दो टी बार माल चेपा गया, तीसरा टी बार, अब चौथे टी बार में ये स्टॉक की लंका लगने वाली है और स्टॉक नीचे आने वाला है, ठीक है। जिन्होंने स्टॉक को पाँच छह रुपये बाई किया जैसे मैंने किया है, तो होल्ड करो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो लोग यहाँ बाई कर रहे हैं ना भाई, अभी बता रहा हूँ अलर्ट हो जाओ, ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी मत करना, फंस जाओगे, ठीक है। आपको सभी को पता है, बच्चे तो हो नहीं आप लोग, है ना। तो ये Urja Global के बारे में हो गया।
बाकी Rpower JpPower मैं आपको बता चुका हूँ, अच्छे stocks है भाई। देखो मेरे मुझे तो मुझे तो अच्छे लगते थे और मैंने इनका वीडियो भी अपलोड किया तब और stocks में बड़ी तेजी आने भी लगी तब से भी, ठीक है। दोनों स्टॉक अच्छे हैं, ठीक है। Rpower देख सकते हो तेरह रुपये ट्रेड कर रहा है, मंथली कैंडलस्टिक पैटर्न मैंने बताया था अच्छा खासा लग रहा है। और Jppower तो आज भी तेजी हमें देखने को मिलती, कल भी तेजी देखने को मिली थी, ठीक है। तो आप देख सकते हो Jppower में आज भी अच्छी खासी तेजी हमें देखने को मिलती है। तो मन मंथ स्टॉक ने 61% का गेन दे चुका है। अब स्टॉक का सपोर्ट बनता है छः चालीस के आसपास बनता है, तो छः चालीस का नेक्स्ट सपोर्ट है JpPower का। बाकी मैंने इसका सेपरेट वीडियो डाल रखा है जेपी और Rpower का, तो वो वीडियो पक्का चेकआउट करना, कौन सा है देख लो एक बार। तो ये मेरा जनवरी का वीडियो है JpPower Reliance Power, तो डेफिनेटली इन दोनों videos को एक बार देख लेना, राइट। तो अब बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ, जैसे कि JMT auto I think trade नहीं हो रहा है, मैंने अभी देखा था चार्ट पैटर्न मुझे मिला नहीं, ठीक है। तो इसके बारे में क्या आपको रिव्यू दूँ जब वो ट्रेड ही नहीं हो रहा है, ठीक है। JMT auto share price. बाकी अगर आपके कुछ क्वेश्चन है नीचे पुट ऑन कर सकते हो, डेफिनेटली अगले वीडियो में ऐड कर दूंगा, राइट। और godfrey philips देख लेते हैं, किसी ने कुछ के बारे में पूछा था, ठीक है। तो देखो अभी एक ग्यारह सौ इकतालीस ट्रेड कर रहा है और यार ये तो एक रेंज बना रहा है, ठीक है, कंसोलिडेट कर रहा है स्टॉक प्राइस ना। अभी कंपनी के नंबर अच्छे नहीं आ रहे क्या, ये रेंज बना रहा है यार देखो, ठीक है, ये रेंज बना रहा है, देखो ध्यान से देखोगे तो ये पैटर्न भी बना रहा है, ठीक है। ये जो हाइज है देखो नहीं तोड़ पा रहा है, रजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है और ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, तो एक चैनल बन चुका है, ठीक है। अभी जैसे ये तोड़ेगा, अभी नहीं तोड़ पा रहा है, राइट। देखो ये हाई देखो, आप खुद देखो ये लोअर हाइज बना रहा है, ये हाइज कभी टूट नहीं पा रहे और ये रजिस्टेंस की तरह नीचे आके नीचे गिर जाता है। तो अभी आपको क्या कर रहा है देखो, जब भी ये इसका नया लो ब्रेक होता है नया लो बनता है, लेकिन यहाँ देखो ये नीचे तो आया, एक सेकेंड है मैं आपको दोबारा समझाता हूँ, ठीक है। ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक है, इसको थोड़ा इधर कर लो और देखो अब, ठीक है, ये देखो support one, resistance two, support, resistance, support दोबारा बन सकता है। तो अच्छी एंट्री अगर आपको करनी है तो हज़ार रुपये बीस पैसे, जी हाँ दोस्तों, हज़ार पचास और हज़ार बीस काफ़ी अच्छा बाइंग बन सकता है स्टॉक का यहाँ कहीं। उसके बाद ये ऊपर जाएगा और टारगेट आएगा कम से कम साढ़े चौदह सौ रुपये का, और इसके ऊपर अगर क्लोज कर दिया तो स्टॉक में बड़े टारगेट आपको देखने को मिलेंगे, कम से कम बड़े टारगेट, क्योंकि स्टॉक ने एक चार साल का ब्रेकआउट करेगा मल्टी ईयर का, ठीक है। तो हज़ार पचास के आसपास अच्छा बाय बन सकता है और आठ सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकते हो आप, हज़ार रुपये के आसपास अच्छा बाय बन सकता है, आठ सौ रुपये का स्टॉप लॉस और साढ़े चौदह सौ का पहला टारगेट रहेगा, उसके ऊपर क्लोज करेगा तो डेफिनेटली दो हज़ार रुपये तक के भी टारगेट आपको दिखा सकता है। ये प्राइस एक्शन बोल रहा है, बाकी कंपनी के नंबर मुझे नहीं पता कैसे आते हैं, वो एक बार आप चेकआउट कर लेना प्लीज़, है ना। अब Nila Infra का देख लेते हैं एक बार। Nila Infra तो ये Nila Infra में क्या हुआ आज, तो Nila Infra दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ मैंने आपको कहीं सजेस्ट स्टॉक किया था, मैंने खुद यहाँ बाई किया था छः पच्चीस छः चालीस में। तो अभी स्टॉक काफ़ी अच्छा बाय रिटर्न हमें दे रहा है। चाहो तो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, लेकिन मेरे हाथ से नहीं करना चाहिए। स्टॉक अच्छा स्टॉक है यार, इसमें अच्छा खासा वॉल्यूम पैटर्न बन रहा है जो अच्छा खासा पैटर्न है, ठीक है। तो ये, ये जाएगा, अच्छा, अच्छा बड़ा वॉल्यूम पैटर्न बना है, डेफिनेटली नीचे गिरेगा शॉर्ट टर्म में, लेकिन वो दिक्कत नहीं, दोबारा रिकवर कर जाएगा स्टॉक मेरे हिसाब से, ठीक है। मुझे तो अच्छा लगता है, मेरे पास स्टॉक है तो मैं तो होल्ड करने वाला हूँ दूसरे अकाउंट में, अपने अपने अकाउंट में नहीं है मेरे पास, दूसरे अकाउंट में है। सिक्स मंथ का देख सकते हो, हाँ ठीक है यार स्टॉक। बाकी अगर बात करते भी आज कैसा कामकाज हुआ है थोड़ा वो देख लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है, ठीक है, दस लाख शेयर लोग कर लेके गए, राइट। तो I think सभी stocks हो चुके हैं, राइट, जो भी आपको दिख रहे हैं स्क्रीन में। और कुछ स्टॉक अगर मिस हो गए तो नीचे कमेंट कर देना, डेफिनेटली मैं नीचे अगले बार ऐड कर दूंगा, ठीक है। बहुत सारे stocks के अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए तो बता देना, मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि किन किन स्टॉक के आपको सेपरेट वीडियो चाहिए। जैसे आपको शार्प इन्वेस्टमेंट का चाहिए I think, तो यार देखो वो सब penny stocks है, तो उसके ऊपर मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि भाई जब वॉल्यूम बढ़ रहा है बढ़ने दो, ठीक है। पैसा यहाँ लगाना था, ठीक है, यहाँ लगाना था, यहाँ बेचना है बस, यहाँ बाय नहीं करना है। आर एस I above जब भी बनाना आर एस I का अब रूल अप्लाई करो, आर एस I जब भी अस्सी सत्तर के ऊपर हो नेवर बाय, समझ लो, बस यही समझ लो, ठीक है। तो इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक ले bye bye, take care and good night. और दोस्तों एक फाइनल स्टॉक के बारे में बात करना भूल गया, सेल प्रो शालीमार प्रोडक्शन बोला जाता है। यार दोस्तों इसके बारे में क्या बोलूँ, देखो अपर सर्किट में स्टॉक है। अब जब स्टॉक यहाँ रेंज में ट्रेड कर रहा था तो बहुत क्लियर बोर्ड में कहा था बाय कर लो, बाय कर लो, बाय कर लो, और जिन्होंने बाय किया डेफिनेटली वो मुनाफे पे होंगे। और ध्यान रखना ये स्टॉक जैसे आपका हंड्रेड परसेंट का पैसा मिले, रिटर्न मिले, एग्जिट मार देना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात समझ लो, जो भी आपकी अर्निंग है उसका टू परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट करना penny stocks में। और एक और बात समझ लो, कभी भी स्टॉक मार्केट स्टॉक को चेज मत करो, वेट करो राइट अपॉर्चुनिटी का। मतलब स्टॉक अगर ऊपर भाग रहा है तो मत बाय करो, जब नीचे गिरेगा तब बाय करना। ये सिंपल सा रूल समझ लो। और हर कोई पेनी स्टॉक पीएमसी और इंडिया इन्फो नहीं हो सकता, तो सोच समझ के पैसा डालना, इसलिए जो रूल बताया उसको फॉलो कर लो, ठीक है। रूल क्या है, जो भी आपकी मंथली इनकम है उसका टू परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट करो penny stocks में, ठीक है। खत्म करता हूँ वीडियो, मिलते हैं, बाय बाय।